हेलो दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission academy पर। दोस्तों आज हम बताएंगे पंचभुज की संख्या कैसे निकालेंगे। दोस्तों आपने देखा होगा त्रिभुजों की संख्या निकालना, वर्गों की संख्या निकालना, आयत की संख्या निकालना, ये आप सब निकाल लेते होंगे। दोस्तों अब जो प्रश्न एग्जाम में आ रहे हैं नए पैटर्न पे, उसमें पंचभुज की संख्या भी पूछने लगे हैं। दोस्तों पंचभुज में होता क्या है, पांच भुजाएं होती हैं और पांच भुजाओं से बनी आकृति को काउंट करना काफ़ी कठिन हो जाता है। तो दोस्तों आज हम इसको बताएंगे एक ऐसा ट्रिक, आप सेकंडों में सवाल को लगा लेंगे, एक भी आपका समय नहीं बर्बाद होगा, आप बहुत जल्दी से लगा लेंगे। अगर आप ऐसे काउंट करेंगे आकृति में पंचभुज की संख्या तो आपको काफ़ी टाइम फील होगा। पांच भुजाओं से आकृति बनाना कठिन भी होता है, निकालना भी आपके लिए कठिन होगा। और इस तरीके से अगर आप एग्जाम में अगर आता है तो अगर आपको समझ में आया तो कर दिया, अगर नहीं आया तो आप छोड़ के चले आएंगे। तो दोस्तों पंचभुज आप ये समझ लीजिए कि त्रिभुज और वर्ग जो आयत की संख्या हम निकालते हैं ना, उससे भी बहुत आसान होता है। पंचभुज बहुत आसान होता है, नाम जरूर बड़ा है कि पंचभुज। अभी हम बताएंगे, पहले दोस्तों थोड़ा सा समझ लेते हैं। अगर इसको अगर हम इस क्वेश्चन को अगर हम बेसिक से निकालते हैं तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमारी जो पांच भुजाओं की आकृति है पंचभुज कहाँ से बन सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे एक हमारी आकृति इस तरीके से बन रही है, ये देखिए एक भुजा हो गई, दो भुजा हो गई, तीन भुजा, ये मान लेते हैं चार और ये पाँच। आपने देखा एक हमारी पंचभुज यानी पांच आकृति की अगर भुजा अगर बन जाती है तो उसको क्या बोलते हैं, पंचभुज बोलते हैं, आप जानते हैं। और दोस्तों अगर हम दूसरा अगर हम बात करते हैं पंचभुज, तो एक इस तरीके से आपका बन सकता है। आप देख रहे हैं एक भुजा ये हो गई, दो, तीन, चार और पाँच। इस तरीके से अगर आप काउंट करेंगे पूरी आकृति में तो काफ़ी टाइम फील होगा। अगर यहाँ से देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, और इसी तरीके से अगर यहाँ से काउंट करेंगे, ये यहाँ से काउंट करेंगे दोस्तों, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो दोस्तों अगर इस तरीके से काउंट करेंगे तो आप देख रहे हैं कितना टाइम फील हो रहा है। क्या एग्जाम में इतना टाइम होता है हमारे पास कि इनको काउंट करें फिर काउंट करें? तो दोस्तों जो आज हम एक ट्रिक बताने जा रहे हैं ये इतनी आसान ट्रिक है, आप कभी भूलेंगे नहीं और ना ही आपका कभी सवाल गलत होगा। देखिए दोस्तों ट्रिक को बहुत ध्यान से समझिएगा जो मैं बताने जा रहा हूँ। ट्रिक क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए। हमें भुजाएं, जो भुजाएं हमारी हैं, विकर्ण को छोड़कर कोई भी अगर आकृति बन रही है हम विकर्ण को छोड़ देंगे, ठीक है। जितनी भी भुजाएं हैं कोई भी आकृति सेम शेप की होनी चाहिए, आयत हो या वर्ग हो या रोम्बस हो, कुछ भी हो, लेकिन हमें भुजाओं के मध्य बिंदु को देखना है और ऐसी आकृति के मध्य बिंदु को देखना है जहां से दो या दो से अधिक भुजाएं जा रही हों। ध्यान दीजिएगा, हमें ऐसी आकृति देखना है जिससे दो या दो से अधिक भुजाएं जा रही हों, कुल मिला के भुजाओं के मध्य बिंदु से जाना चाहिए। भुजाओं के मध्य बिंदु से दो या दो से अधिक आकृति, दो या दो से अधिक भुजाएं जहां से जाएंगी वो पॉइंट हमें काउंट करना है। जैसे दोस्तों देखिए, अगर हम ध्यान देते हैं, अगर ये एक आकृति एक बन रही है हमारी आयत टाइप की, और इस पे देखिए यहाँ पर एक ये ये क्या है, मध्य बिंदु है भुजा का। हमने क्या बताया, भुजा का ऐसा मध्य बिंदु देखिए जहाँ से कम से कम दो या दो से अधिक भुजाएँ जानी चाहिए। तो आपने देखा एक हमारी ये जा रही, एक ये जा रही, तो इस पॉइंट को हम काउंट करेंगे। और इसी तरीके से एक पॉइंट हमारा ये भी हो रहा है, दो पॉइंट हो गए। और इसी तरीके से एक पॉइंट हमारा ये भी हो रहा है, तीन हो गए। और दोस्तों एक ये हो गया चार। आपको चार दिख रहे हैं, साफ साफ दिख रहा है, एक दो तीन चार। अब दोस्तों थोड़ा ध्यान दीजिए कि एक आकृति आपकी ये भी बन रही है, ये रोम्बस टाइप की बन रही है, आप देख रहे हैं रोम्बस टाइप की बन रही है। इसका जो मिडिल पॉइंट है ये देखो, यहाँ से एक भुजा ये जा रही, एक ये जा रही, एक ये जा रही, ठीक है ना। हमें सिर्फ ऐसा मतलब भुजा का ऐसा मध्य बिंदु देखना है जहाँ से दो या तीन भुजाएँ जा रही हों। एक ये भी हो रहा है हमारा, आप देख रहे हैं, और एक ये भी हो रहा है, और एक हमारा ये भी हो रहा है। तो दोस्तों टोटल अगर हम पॉइंट काउंट कर लें कि भुजाओं के जो मध्य बिंदु से दो या दो दो या दो से अधिक भुजाएँ जा रही कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। आपको कितने पॉइंट दिखे ऐसे, आठ। अब देखिए दोस्तों ऐसा मत सोचिएगा कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी एक आकृति इस तरीके से बन रही है। अगर आप सोच रहे होंगे कि ये ये हो गया है ना मिडिल या भुजाएँ, नहीं, हमें विकर्ण को छोड़कर, हमने क्या बताया, विकर्ण को छोड़कर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में हमारे कितने ऐसे मध्य बिंदु आ गए, आठ आ गए। अब आपको करना क्या है, जितने मध्य बिंदु आ जाएँ, ठीक है, उसमें से एक कम कर देंगे, आठ में से एक कम करेंगे दोस्तों कितना आएगा, सेवन। अब आपको करना क्या है, जब सेवन आपको पता चल गया, सात आ गया, अब आपको इसी में से चार का मल्टीप्लाई करना है। ध्यान दीजिएगा, मल्टीप्लाई हमेशा चार से करेंगे। जब चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना आएगा, अट्ठाईस। यानी इस प्रश्न में जो पंचभुज बनेंगे हमारे टोटल वो अट्ठाईस होंगे। अगर आप ऐसे काउंट करेंगे तो बहुत टाइम फील होगा दोस्तों, और आप काउंट करने में बहुत टाइम फील हो जाएगा। तो इस तरीके से लगाइए, क्वेश्चन आपका कभी गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारा जो प्रश्न का सही आंसर होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, तीसरा होगा। दोस्तों इसी टाइप के क्वेश्चन और देखते हैं ताकि हमारा जो कॉन्सेप्ट है और अच्छे से क्लियर हो जाए। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिखा हुआ है how many pentagons are there in the given figure. यानी इसमें हमको ये बताना है कि कितने हमारे पंचभुज हैं। पेंटागन्स का मतलब क्या होता है, पंचभुज। देखिए दोस्तों कैसे निकालेंगे, अभी हमने क्या बताया, हमें एक ऐसी आकृति देखनी है, आकृति, ठीक है, उसके मध्य बिंदु से दो या दो, दो या दो से अधिक भुजाएँ जा रही हो, कम से कम दो तो जानी ही चाहिए। चलिए दोस्तों अगर हम ध्यान देते हैं एक तरीके से, ये एक हमारा ये हो गया, यहाँ से देखिए ये भी जा रहा है, ये जा रहा है, ठीक है ना, एक पॉइंट हमारा ये हो गया। अब भुजाओं का मध्य बिंदु देखना, इस चीज़ को भी ध्यान रखिए। भुजाओं का मध्य बिंदु, इस भुजा का मध्य बिंदु ये है, यहाँ से भी दो भुजाएं जा रही हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से भी देखिए दो जा रही हैं और यहाँ से भी देखिए दो भुजाएं जा रही हैं। तो कुल मिला के इस आकृति में ऐसे कितने मध्य बिंदु हैं भुजाओं के जहाँ ये दो से अधिक आकृति जा रही है, वो हमारे पास चार आ गए। अगर आप सोच रहे होंगे कि एक आकृति तो ये भी ऐसे बन रही है, ठीक है, आयत टाइप आयत बन रहा है, तो दोस्तों इसका ये भुजा का मध्य बिंदु सोच रहे होंगे तो ये तो जा रही है ऐसे, लेकिन इसको नहीं लेंगे। हमने क्या बताया, दो या दो से अधिक भुजाएं जानी चाहिए, इसलिए इसको हम काउंट नहीं करेंगे। तो हमारे पास कितने ऐसे पॉइंट हैं भुजाओं के मध्य बिंदु देखना है सिर्फ, जहां से दो या दो से अधिक भुजाएं जा रही हैं। तो यहाँ पर देखा चार आया, चार में से एक कम कर देंगे कितना आएगा, चार में से एक कम करेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा। अब आपको करना क्या है, तीन में से चार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर दोस्तों कितना आ गया, बारह। तो इस प्रश्न में पंचभुज की संख्या कितनी होगी, बारह। तो दोस्तों इस तरीके से लगाना था। दोस्तों अगर वीडियो अगर अच्छा लगा हो, अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। और जो लोग चैनल में पहली बार आए हुए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहे। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।